Hello everyone, welcome to GATE Academy. तो आज मेरे साथ में AIR2 civil branch से GATE 2022 Amit Rai, और AIR2 बोलने से आपको क्लियर हो जाता है जब सिंगल डिजिट रैंक आता है। और सबसे स्पेशल चीज़ है कि मार्क्स 97.01, लगभग 100 के आसपास मार्क्स है, तो ये अपने आप में बिग अचीवमेंट है। मेरे को लगता नहीं कि हिस्ट्री में कभी इत-, इस टाइप के मार्क्स आए होंगे जो इस बार सिविल में AIR1 और AIR2 के मार्क्स आए हैं। तो अमित, कॉन्ग्रेचुलेसन।
Thank you sir, thank you very much.
और सबसे पहले ही मैं स्टार्ट जो करना चाहता हूँ कि, अ, मैं कभी भी, अ, देखा नहीं कि गेट में किसी भी ब्रांच में इवन 95 को क्रॉस करना इतना आसान नहीं है, क्योंकि 97.01 ना, तो 97.01 और फर्स्ट रैंक वाले का जो है वो 97.0,
बिल्कुल। Three six, twenty seven point three six.
ninety seven point nine, ninety seven point three six. तो, अ, ये जो इतने ज़्यादा जो मार्क्स है, इसके पीछे का सीक्रेट क्या है?
सर, अ, मुझे लगता है कि, अ, जब भी मैंने स्टार्ट की प्रिपरेशन तो, अ, कभी ये सोच के नहीं की कि खैर 97 तो कभी सोचे नहीं कि 97 आएगा या फिर जो भी स्कोर रहेगा क्या रैंक रहेगी, लेकिन एक चीज़ ज़रूर सोचा कि जो भी पढ़ना है अच्छे से पढ़ना है, मतलब क्योंकि सर मतलब, अ, बहुत सारी चीज़ें अगर आप एक बार सीख जाते हो तो लाइफ टाइम के लिए चीज़ है। अगर मान लीजिए मैं सिविल के जितने भी सब्जेक्ट्स मैंने सीखे या फिर तो सबको, भले वो माइनर सब्जेक्ट हो या फिर मेजर सब्जेक्ट्स हो, मैंने सब चीज़ों को डेप्थ में ध्यान दिया। और मैंने कभी ऐसे कोई रैंक टारगेट नहीं किया, लेकिन ये था कि मैं अपनी एक्यूरेसी पर रखूँगा, मैं क्या अटेम्प्ट करता हूँ पेपर क्या नहीं करता हूँ, लेकिन ये था कि मैं अगर 90 पेपर अटेम्प्ट करता हूँ तो मैं 90 एक्यूरेट करूँगा।
ओके,
और, अ, मुझे लगता है कि जो सबसे ज़्यादा हेल्प करी चीज़ों को, क्योंकि अभी आप गेट के लिए देखेंगे तो एम एस क्यू वगैरह भी आ रहे हैं, M S Q teacher type question बढ़ा रहे हैं, क्योंकि कॉम्पिटिशन टफ होता जा रहा है, तो उसके लिए आपको इन डेप्थ जाना पड़ेगा।
बिल्कुल
एक स्पेसिफिक आंसर आता है, रेंज भी आता है तो बहुत छोटा सा रेंज होता है, बहुत नियरेस्ट है तो हो सकता है एग्जैक्ट भी हो, कई वैल्यूज एग्जैक्ट भी होती हैं।
नियरेस्ट रेंज भी आता है, यस। हम्म, हम्म।
तो मुझे लगता है कि, अ, प्रैक्टिस तो खैर करना पड़ेगा आपको throughout the, throughout the year जो भी आप प्रिपेयर कर रहे हो, लेकिन, अ, सारी चीज़ों को आप बेसिक से जाओ। एक बार अगर आप क्लियर हो तो थोड़ा डेविएशन भी करता है कोई पेपर में तो आपको अफेक्ट नहीं करने वाला। और मुझे लगता है कि, अ, थोड़ी, अ, स्ट्रेटजी क्या अलग रही होगी तो एनालाइज करने वाली चीज़ें कि जो विड्थ कवर कर रहे हैं चीज़ों को और जो डेप्थ में आप पढ़ रहे हो चीज़ों को, तो थोड़ा लड़कों को मुझे लगता है कि ध्यान देना चाहिए इन सब चीज़ों के बारे में।
नहीं, और मेरे को ये भी लगता है ना कि, अ, प्रिपरेशन करते समय में, अ, कई बार एक स्टूडेंट जो होता है वो कई बार सोचता है कि कौन-कौन से, अ, सब्जेक्ट से ज़्यादा मार्क्स का आता है, लेकिन अगर, अगर कोई अगर बहुत अगर सिंगल डिजिट रैंक सोच रहा है या इवन मैं बोल रहा हूँ डबल डिजिट रैंक भी सोच रहा है, अंडर 100 भी सोच रहा है, तो वो किसी भी सब्जेक्ट को इग्नोर नहीं कर सकता है, क्योंकि हमको नहीं पता कि इरिगेशन से 3 नंबर का आएगा कि 6 नंबर का आएगा।
हाँ, ज़्यादा मार्क्स, बिल्कुल। हम्म, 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 हम्म। सोच रहा है, ठीक है, ये नहीं कर सकता, नहीं कर सकता।
कभी-कभी हम एक्सपेक्ट जहाँ से नहीं करते वहाँ से भी 5-6 नंबर का आ जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल सर,
हमको नहीं पता कि इंजीनियरिंग मैकेनिक्स से भी 5-6 नंबर का आ सकता है क्या। तो कई बार हम, हम, हम क्योंकि आईआईटी हमेशा थोड़ा सरप्राइज तो करती है।
बिल्कुल बिल्कुल।
एक और चीज़ मैं पूछना चाहूँगा कि जैसे इस बार सिविल का जो पेपर था उसमें 2 पेपर थे, पेपर 1 था और पेपर 2 था।
हम्म, हम्म।
उसमें से एक पेपर टफ था और एक पेपर मॉडरेट ही पेपर था।
मॉडरेट था, हाँ, ठीक है।
तो तुम्हारा जो पेपर था वो पेपर 2 था, तो पेपर 2 था तो पेपर 2 टफ था एक्चुअली।
पेपर टू था सर, टफ था,
तो पेपर 2 में मार्क्स नॉर्मलाइज हुए होंगे, तो पेपर 2 में तुम्हारे एक्चुअल मार्क्स कितने थे?
नॉर्मलाइज में 92.01।
92.01 थे।
फाइव मार्क्स मेरे इम्प्रूवमेंट हुए हैं।
तो मार्क्स जब नॉर्मलाइज हुए तो फाइव फाइव मार्क्स फाइव मार्क्स बढ़ गए और उसके बाद हो गया 97.01 इसका मतलब है अगर 96 वगैरह अगर आ जाते तो सीधे के सीधे 100 मार्क्स ही आ जाता और ये तो एकदम कुछ मैजिकल हो जाता है एक्चुअली।
फाइव ज़ीरो वन। हंड्रेड बिल्कुल सर बिल्कुल। मैजिकल बिल्कुल सर।
मेरे को ये बताओ कि जो तुम्हारे 92 92.01 मार्क्स हैं तो कितने क्वेश्चन तुम अटेम्प्ट किए थे? जो तुम्हारा सेट था उसमें कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए थे, उसमें से कितने सही और कितने गलत?
तो सर <clears throat> अटेम्प्ट तो सर मैंने पूरे क्वेश्चन किए थे मतलब पूरे सिक्सटी फाइव टू सिक्सटी फाइव।
पूरे 65।
एक दो मतलब गेसेस क्या मतलब गेस नहीं बोल सकते, लेकिन जैसे एक दो क्वेश्चन सही भी हुए। जैसे एक क्वेश्चन आया था जो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था मैथ्स का, इस बार लैपलास का क्वेश्चन था, तो वो क्वेश्चन मेरा सही हुआ है। बहुत कम लोगों का हो सकता है वो क्वेश्चन सही हुआ हो, क्योंकि थोड़ा अच्छा क्वेश्चन था वो। तो लास्ट मोमेंट पे स्ट्राइक करने वाली चीज़ है कि क्या लेना चाहिए, जैसे एवरेज वैल्यू कैलकुलेट करनी थी उसमें बस वो लास्ट मोमेंट पे स्ट्राइक किया तो मेरे कुछ कुछ ये प्लस पॉइंट भी रहा है।
हम्म,
लेकिन अ, मेरे मुझे मतलब पेपर ये था कि प्रैक्टिस मैंने जितनी करी थी तो ये था कि तीन घंटे में मतलब ऐसा नहीं था कि टाइम कम है या फिर कुछ ऐसा है। हाँ कुछ क्वेश्चन अच्छे थे, अ, जैसे बोला कि आपको कि मेरे लैपलास वाला क्वेश्चन गेस था, तो एक दो क्वेश्चन आप गेस करते हो, वो हर एग्जाम का रूल है कि ऑब्वियसली सिक्सटी फाइव टू सिक्सटी आपको नहीं आ रहा होगा, कुछ गेस करोगे आप, पॉसिबल नहीं है।
हम्म। हाँ मतलब ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है। नहीं तो ऐसा कोई क्वेश्चन जो कि मिस्टेक हुआ हो या क्वेश्चन तुम अटेम्प्ट ही नहीं किए हो, ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं, अटेम्प्ट वाला नहीं था, मिस्टेक कौन सा हुआ?
हाँ बिल्कुल नहीं, ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं था। मिस्टेक सर बहुत सिली मिस्टेक से मैं रुका हूँ, मतलब हो सकता है कि मेरा इसको 92 या 94 95 जा रहा होगा, जो आपने बोला कि क्या होता फिर उसके बाद, तो बहुत एक प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन था, डाइस का क्वेश्चन था कि वो कोई कोई टफ नहीं था।
अच्छा, वो तो ज्यादा टफ नहीं था। हाँ।
मैंने क्या किया कि मैंने बॉक्स पहले ही वो बना लिया था कि टू क्रॉस टू का मैट्रिक्स ये आउटकम होते हैं, तो मैंने वहाँ पे गलती से समेशन की जगह टोटल नंबर ऑफ होता है ना कि कितने नंबर का सम कितना है, तो मैंने गलती से बस समेशन की जगह उसको मैंने नंबर मान लिया कि फोर, वहाँ पे बहुत छोटी सी गलती शुरू में ही कर दी मैंने, और वो लास्ट में मैंने ध्यान नहीं दिया, तो मेरे दो मार्क्स ले गया।
हम्म। अच्छा, वो टू मार्क्स गया और वो एमसीक्यू था कि एनएटी था?
टू मार्क्स का क्वेश्चन वो बहुत एन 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 था, नहीं लेकिन दो मार्क्स गए, तो
तो अच्छा, माइनस नहीं हुआ लेकिन टू मार्क्स गया, तो 90 जो तुम्हारा टू था वो 94 हो सकता था,
नाइन्टी फोर हो सकता था, और मैं हो सकता था कि नाइन्टी सेवन क्या नाइन्टी नाइन नाइन्टी एट पॉइंट ऐसे कुछ हो सकता था।
99.01 हो सकता था। ओके ओके ओके। तो तुम्हारा टेक्निकल जो सब्जेक्ट थे, मैथ्स तो छोड़ दिया जाए, मैथ्स और एप्टीट्यूड, जो टेक्निकल सब्जेक्ट थे उसमें मिस्टेक नहीं हुआ।
हम्म। मिस्टेक्स नहीं है सर। एक अ, मुझे लगता है कि अ, जो सिंगल मार्क्स क्वेश्चन थे उसमें एक गलत हुआ है, निगेटिव एक मतलब मार्क्स हुआ है मेरे, बाकी सब में तो देखिए पूरे पूरे हैं। तीस क्वेश्चन जैसे तो मेरे उनतीस सही है एक एक मार्क्स के। तो वो मुझे लगता है कि जो अब मैं बोला ना सर इन डेप्थ आप पढ़ते हो किसी सब्जेक्ट को, तो एम एस क्यू भी जो आए मेरे सारे सही हैं, एम एस क्यू ज़्यादा सारे सही हैं।
हम्म
एक क्वेश्चन इनका कैंसिल हुआ था शायद एक नंबर का ऐसा था, लेकिन बाकी जो भी था ट्वेंटी एट क्वेश्चन मान के चलो, तो मेरे सारे एम एस क्यू हो एक नंबर में या फिर दो नंबर में, तो ये इन डेप्थ पढ़ने का ही नतीजा रहा कि आपने इस चीज़ों को शुरू से स्टार्ट करा, ये नहीं कि आप तुरंत भागते हो किसी चीज़ में, क्योंकि गेट जैसे एग्जाम में मैं वो मानता हूँ कि एट टू टेन मंथ अगर आपने दे दिए अगर अच्छे से, तो ऐसा नहीं होगा कि आप सर सिंगल क्या मतलब डबल डिजिट भी रैंक मतलब टॉप ट्वेंटी में आ सकता है लड़का, मतलब टेन का के ऊपर तो लग थोड़ा है कि टेन तक आना मेहनत है।
हम्म हम्म हम्म।
हाँ
हाँ लेकिन क्योंकि मेरे को लगता था कि वन टू नाइन में वो दिन मैटर करता है, आपकी सिली मिस्टेक अगर एक की जगह चार हो जाती है तो टॉप टेन से बाहर हो जाओगे आप, बस उतना ही है।
दिन मैटर करता है। हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल सर, बस बस सर।
तो अब जैसे ये, ये वाला जो क्वेश्चन था सही हो जाता है प्रोबेबिलिटी, क्योंकि ऐसा तो था नहीं, तो
हाँ बिल्कुल। अब मतलब ये ये चुभता है सर, ये चुभती है, मतलब इतने अच्छे अच्छे क्वेश्चन मैंने इतने टफ टफ क्वेश्चन सही कर दिए, और ये सर जो आता है मतलब सिली मिस्टेक ही है, और क्या कि मैं तो पूरे पेपर में ध्यान नहीं दिया, मतलब इतनी छोटी सी चीज़।
हम्म
तो खैर होती हैं सारी चीज़ें तो होती रहती हैं।
ऐसी चीज़ें होती है। तो आप, आप समझ सकते हो कि सिविल ब्रांच 97.01 मार्क्स, AIR2 आसान नहीं है 97 मार्क्स लाना। और अमित राय के बारे में अगर हम बताएं तो हमारे पीडी कोर्स के स्टूडेंट्स हैं। तो अमित, मैं पूछना चाहता हूँ कि जैसे पीडी कोर्स जो होता है, रिकॉर्डेड जो कोर्स होता है, तुमको क्या लगता है कि रिकॉर्डेड कोर्स का क्या एडवांटेज है?
ठीक है सर, तो अ, जैसे कि मैं अ, मैं रहा हूँ, मतलब बहुत सारी चीज़ जब स्टार्ट की प्रिपरेशन तो ऑफलाइन का समय था, अभी कोविड की वजह से ऑनलाइन, तो मुझे लगता है कि ऑब्जेक्टिव पेपर, जैसे अगर किसी भी ऑब्जेक्टिव पेपर की बात की जाए तो मैक्सिमम ऑब्जेक्टिव पेपर ही हो गए हैं आप सारे कंपटीशन के, जैसे गेट भी है तो ऑब्जेक्टिव ही है पूरा पूरा।
हम्म, हम्म, ऑब्जेक्टिव पेपर। और इंजीनियरिंग सर्विसेज का क्या हो, जब मेंस होता है तभी कन्वेंशनल होता है, नहीं तो वैसे तो ऑब्जेक्टिव पेपर ही है।
हाँ बस मेंस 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 के लिए कन्वर्सन, हाँ हाँ बिल्कुल। तो बाकी मैं बोलूँगा गेट जैसे एग्जाम के लिए या फिर जो भी प्री जैसे जो ऑब्जेक्टिव एग्जाम है, तो मुझे लगता है कि ऑनलाइन काफ़ी अच्छा है, क्योंकि सर टाइम की भी चीज़ें हैं, कहीं से भी आप कर सकते हो, एक्सेस कर सकते हो किसी भी चीज़ को, कितनी बार भी कर सकते हो आप।
हम्म,
और जैसे गेट जैसे एग्जाम है तो आप अगर एट टू टेन मंथ्स जैसे मैं बोल रहा हूँ, तो अगर ये ऑफलाइन के लिए बताया मैंने कि एट टू टेन मंथ्स अगर ऑफलाइन क्लास करते हो, तैयारी करते हो तो इतना लग जाएगा। आप अगर घर पे बैठे हो तो वो आप एट टू टेन मंथ्स में मैक्सिमाइज कर सकते हो टाइम रिवीजन के लिए, कि मैंने पहले कोर्स खत्म कर दिया, बाकी मैं तुरंत कई बार कितनी बार भी देख सकता हूँ वीडियो, कहीं कंफ्यूजन हुआ।
यस यस,
ऑफलाइन में क्या चीज़ है कि आपको बहुत अटेंटिव है, अगर मान लीजिए कुछ मिस भी किया तो फिर आपको बहुत डिस्कस करना पड़ेगा, खोजना पड़ेगा इधर उधर से। से।
नहीं किसी से कॉपी लेना पड़ेगा या तो नोट्स लेना पड़ेगा, ऊपर से आपको लगता है कनेक्टिविटी का प्रॉब्लम तो नहीं हो गया करके।
बिल, बिल्कुल ले नोट्स लेना पड़ेगा। हो सकता है कि सर से कनेक्ट कराना पड़े फिर से कि सर कंफ्यूजन ये बता दो सर, फिर ये हो गया ऐसे हो गया।
हाँ,
और ऑनलाइन है क्या है सर कि जितनी बार आप एक्सेस करना चाहो, दो बार तीन बार।
लेकिन फिर भी ऑनलाइन में मेरे को एक चीज़ लगता है कि ऑनलाइन में मैं, मैं जो मेरा ऑब्जर्वेशन है कि ऑनलाइन में कोई अगर स्टूडेंट थोड़ा सिंसियर है ना तो ऑनलाइन उसके लिए बड़ा बेनिफिट हो जाता है।
हम्म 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 हम्म। बहुत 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 सर।
बस ऑनलाइन में एक ही ज़्यादा प्रॉब्लम होती है एक नॉर्मल स्टूडेंट के लिए कि सर मोटिवेशन नहीं आता है, लेकिन जिसके पास मोटिवेशन ऑलरेडी है तो उसके लिए ऑनलाइन में ये है कि वो पाँच महीने में भी अपना सिलेबस एंड कर ले और अगले पाँच महीने में ना दस बार रिविजन कर ले।
बिल्कुल हाँ हाँ। बिल्कुल बिल्कुल सर। बिल्कुल सर बिल्कुल। मोटिवेशन वाली बात तो सर अ, मतलब पर्सन टू पर्सन है। बाकी अ, अगर कोर्स के हिसाब से देखा जाए तो हाँ, जैसे बोला कि फोर टू फाइव मंथ्स में आप कर सकते हो, क्योंकि गेट जैसे एग्जाम में कुछ सब्जेक्ट्स आपको बहुत फोकस से पढ़ना है जिनका seventy to eighty percent weightage है, सिक्सटी टू सेवेंटी में आराम से बोल सकता हूँ कि उनका वेटेज होगा, हर साल होगा, जो मेजर सब्जेक्ट्स हैं, soil, SOM, structure, fluids, environment, highway, survey, थोड़ा सर्वे भी है, मतलब सर्वे लेकिन फिर भी ईजी आता है। तो मुझे तो पाँच छः सब्जेक्ट आप मिला के देखिए तो सेवेंटी टू एट्टी परसेंट आपका सिलेबस है। तो बाकी जो माइनर सब्जेक्ट्स हैं ये नहीं हो सकता कि पूरा एकदम डीप में क्वेश्चन लगाने हैं, आपको हो सकता है खाली कल थ्योरी पढ़ के जाना हो, उसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है।
यस,
तो अब बहुत सारे मटेरियल अवेलेबल है, जैसे अ, बताया सर कि आपका भी देखा वीडियोस यूट्यूब पे देखा, कहीं से कई जगह से देखा, जहाँ से आपको इन्फॉर्मेशन मिले आप कलेक्ट करना चाहोगे इस समय के। और ये सुविधा अभी ऑनलाइन के थ्रू ही तो आई है, कि आप माइनर से माइनर सब्जेक्ट्स के भी वीडियोस पा जाते हो।
हम्म, नहीं, और, और मैं बोल रहा हूँ कि जैसे कि स्टूडेंट ऐसा भी है ना कि अगर उसको किसी एक टॉपिक में अगर डाउट भी आता है तो अभी आज की डेट में ऑनलाइन में भी इतनी सारी चीज़ें कि अगर उस टॉपिक को सर्च करो, आज से दस साल पहले लगभग उतना नहीं था, इवन पाँच साल पहले भी नहीं था।
हम्म। नहीं।
आज एक टॉपिक को सर्च करो, अभी तो ऑनलाइन में इतना कंटेंट है। ठीक है, ये बात आसान नहीं है कि पूरा यूट्यूब से पढ़ाई नहीं हो सकता, क्योंकि यूट्यूब से पूरा स्ट्रक्चर स्टडी नहीं होगा, लेकिन आपको तीन टॉपिक है, तीन टॉपिक है, चार टॉपिक है, और आपको थोड़ा सा उसको अच्छे से पढ़ने का मन कर रहा है तो आप तीन चार लोगों को रेफर कर सकते हो।
नहीं हो सकती है। नहीं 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 बिल्कुल। माइनर सब्जेक्ट्स बिल्कुल। बिल्कुल सर। अच्छे से पढ़ना बिल्कुल सर। बिल्कुल सर।
हाँ, पूरा सिलेबस के लिए तीन चार लोगों को रेफर करोगे तो, तो फिर दो तीन साल में खत्म होगा।
नहीं उसके लिए सर आप कोर्स ज्वाइन करते ही हो।
हाँ बिल्कुल,
आपने एक साल जो टाइम दिया है तो वो आपका हो जाता है। जैसे कुछ चीज़ें जो नहीं ऐड होती हैं कि इस साल चलो अर्थक्वेक ऐड कर दिया, इस साल स्ट्रक्चरल डायनामिक्स ऐड कर दिया, कुछ भी ऐसे सब्जेक्ट्स ऐड कर देते हैं तो वो चीज़ें अवेलेबल हैं अभी आप। जैसे 97 मार्क्स बोला सर आपने कि इतना वो है तो ये उसी की देन है मुझे लगता है कि आपके पास इतने कंटेंट अवेलेबल हैं, आप इतने चीज़ों को एक्सेस कर पाते हो एक ही साथ, एक ही पॉइंट ऑफ टाइम में, और आपकी मेहनत तो कम हो गई, बहुत कम हो गई। अब आपको बुक्स भी बुक्स नहीं पढ़ने स्टैंडर्ड
नहीं बिल्कुल नहीं, और आज की डेट में मैं देख रहा हूँ कि कोई टेक्स्ट बुक नहीं पढ़ रहा है, किसी को नीड ही नहीं पड़ रही है।
कोई नहीं सर, नीड ही नहीं पड़ रही।
जब आपके पास वीडियो अवेलेबल है तो आप टेक्स्ट बुक क्यों करोगे?
ठीक क्यों जाओगे?
देखो, सेल्फ स्टडी भी से भी लोग रैंक ला रहे हैं, ऐसा नहीं कि नहीं ला रहे, लेकिन उनको थोड़ा सा प्लान करना होगा, उनको एग्जीक्यूट करना होगा।
बिल्कुल बिल्कुल सर। प्लान करना पड़ेगा बिल्कुल।
तो जितने भी यूट्यूब वाले लोग हैं, मैं ये बोलना चाहता हूँ कि ऐसा नहीं कि जैसे पेन ड्राइव कोर्स लेके पढ़े हैं तो आप, आप सेल्फ स्टडी नहीं कर सकते।
हम्म।
मेरे को लगता है कि सेल्फ स्टडी से भी पॉसिबल है, लेकिन आपको प्लान करना होगा। आप जैसे आपके पास कोई मेंटर, एग्जैक्टली कोई मेंटर नहीं, क्योंकि आप किसी का कोर्स नहीं लिए हो, तो आप, आप खुद के मेंटर हो। आपको ना अपना खुद का प्लान करना रहेगा, खुद के नोट्स बनाना पड़ेगा, आपको खुद मोटिवेट करना पड़ेगा, आपको खुद टेस्ट सीरीज एग्जीक्यूट करना पड़ेगा, आपको खुद रिवीजन करना पड़ेगा। तो जो सेल्फ है ना, वो सेल्फ वाला पार्ट थोड़ा सा बढ़ जाता है, बस इतना ही है। और आपको टेक्स्ट बुक नहीं पढ़ना। आज की डेट में सबसे अच्छी बात है कि टेक्स्ट बुक से बच गए, क्योंकि टेक्स्ट बुक हमेशा टाइम टेकिंग होता है।
बिल्कुल।
देखो, पढ़ने में मजा आता था टेक्स्ट बुक, लेकिन टाइम टेकिंग होता था।
मज़ा बिल्कुल। टाइम टाइम टेकिंग
अभी क्या इतने सारे वीडियोस अवेलेबल है, इतने तरीके से हम लोग पढ़ सकते हैं, इतने अच्छे से प्रिपरेशन कर सकते हैं, सब कुछ अवेलेबल है। तो ऑनलाइन का आपको एडवांटेज मिला। मेरे को एक चीज बताओ कि जैसे अभी क्या बोलते हैं, पूरा का पूरा कोरोना वाला टाइम था, तो लोग इस वाले टाइम को ना, कई लोग तो डिमोटिवेशन के समान लिए कि सर स्टडी नहीं हुई, लेकिन मैं देखता हूँ कि कुछ लोग ना इसको मोटिवेशन लिए कि इस वाले टाइम को जबरदस्त तरीके से यूज किए।
बिल्कुल सर।
मतलब कहीं जाना नहीं था, कुछ समय तो ऐसा भी था ना जहाँ घर से नहीं निकल सकते थे आप, तो लोग घर से जब नहीं निकले तो कुछ लोग उस घर से ना निकलते के समय घर में ना टाइम पास किए, वेब सीरीज देखे, और कुछ लोग उन्हीं समय में पंद्रह घंटे ना स्टडी किए, तो दो लोगों के बीच में ना डिफरेंस क्रिएट हो गया।
हम्म हम्म। हम्म हम्म बिल्कुल सर। बिल्कुल सर। बिल्कुल सर।
तो मैं मैं ये पूछना चाहता हूँ कि अगर किसी एक स्टूडेंट को अगर रैंक, अगर बहुत इतना अच्छा रैंक लाना हो तो उसको अपने सब्जेक्ट की प्लानिंग कैसे करना चाहिए एक सिविल ब्रांच के एक स्टूडेंट को? क्योंकि सिविल के सब्जेक्ट का मैं नाम जानता हूँ, लेकिन मैं सिविल में इन डेप्थ नहीं जानता हूँ, क्योंकि अभी मैं इंटरव्यू इसलिए ले रहा हूँ आपका क्योंकि अमित सर जो है वो इंदौर में है, और इसलिए अगर वो रहते तो वो इंटरव्यू लेते।
हम्म हम्म। ठीक है ठीक है सर। ठीक है सर। एक बार ऐसे हो चुका है हम लोग का ऑनलाइन इंटरेक्शन हो चुका है।
हाँ, एक वो ऑनलाइन में हो चुका है, जूम में हो चुका है, लेकिन मेरा ये था कि वो अभी यहीं पे तो मैं ले लेता हूँ।
हम्म, हम्म, बिल्कुल। हम्म बिल्कुल।
तो मेरे को सब्जेक्ट के सबके नाम पता है, सब्जेक्ट का वेटेज भी लगभग आइडिया है।
हम्म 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 हम्म।
तो मेरे को बताओ कि अगर हमको बहुत अच्छा रैंक लाना है तो हमको अपनी प्लानिंग कैसे करना चाहिए?
तो सर अ, जैसे GATE एग्जाम की बात करें, अगर फोकस करें GATE एग्जाम पे, तो अगर अ, सबसे सर जो अ, आप एग्जाम का आइडिया लगा सकते हैं कि क्या जैसे एग्जाम के फेवरेट सब्जेक्ट्स हैं, हर एग्जाम के अपने फेवरेट सब्जेक्ट्स हैं, गेट का अलग है क्योंकि आई बनाता पेपर क्या है, तो अगर आप देखोगे तो सबसे अच्छा आइडिया लगाने के लिए है प्रीवियस ईयर कि आप एक तो हो गया कि विड्थ कवर कर होता है पूरा प्रीवियस ईयर से आपके कि क्या पूछा गया है, क्योंकि सर आप पहले के क्वेश्चन देखिए और आपके क्वेश्चन जब अभी दो मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं पहले पाँच मार्क्स के आते थे, तो ऐसा नहीं है कि कुछ नया क्वेश्चन आया है, वो पाँच मार्क्स वाले का ही कुछ छोटा पार्ट है, पाँच मार्क्स वाले के सोचे तो अगर आपको विड्थ अगर देखना है क्या कैसे पूछा जा रहा है, किसका कितना वेटेज है, जैसे जो मैंने बोल पाया कि मेजर सब्जेक्ट के sixty to seventy percent weightage है, तो मेरा प्रीवियस ईयर के एनालिसिस सही है।
हम्म।
अगर आप प्रीवियस ईयर के देखो, इस, वो कंटेंट देखोगे कितने क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन हैं, क्या है, कैसे पूछे जा रहा है हर साल, तो आप पाओगे कि मेजर सब्जेक्ट चार पाँच जो मैंने अभी काउंट कराए कि सॉइल से जियोटेक हो गया, इन्वायरमेंटल हाईवे हो गया सर,
जियोटेक से आता है इन्वायरमेंटल से आता है जियोटेक इन्वायरमेंटल से ट्रांसपोर्टेशन वही ट्रांसपोर्टेशन हाँ ट्रांसपोर्टेशन का बहुत फेवरेट हाँ हाँ।
ट्रांसपोर्टेशन उनका बहुत फेवरेट है, ट्रांसपोर्टेशन में हमेशा कुछ ना तो कुछ नया क्वेश्चन डालते हैं, जैसे इस बार भी सर शॉक वेव वाला, शॉक वेव वाला, और ये अगर आप देखें तो अगर मैं ये मेरा क्वेश्चन सही हुआ क्योंकि मैंने प्रीवियस ईयर को ध्यान से पढ़ा और प्रीवियस ईयर में एक क्वेश्चन ऐसा आया हुआ था और मैं फिर थोड़ा नेट पे जाते हैं इसके बारे में थोड़ा और पढ़ लेते हैं, तो बेसिकली उस क्वेश्चन में क्या था, स्लोप निकालना था और कुछ भी नहीं था।
इस बार भी एक अच्छा क्वेश्चन आया था। अच्छा ओके।
तो ऐसे अगर प्रीवियस ईयर को ही आप देखें ध्यान से और चीज़ों को थोड़ा एनालाइज करें क्या अच्छे से पूछा जा रहा है, ट्रेंड क्या चल रहा है, ट्रेंड देखने के लिए आप चार पाँच साल के पेपर उठाइए, बाकी विड्थ कवर करने के लिए पूरा previous year eight to nine month मुझे लगता है कि जैसे जैसे सब्जेक्ट पढ़ते जाते हैं आप लगाते जाइए, पिक के लगाते जाइए।
आप पीवाईक्यू लगा दीजिए। देखो एक और चीज़ है, अब पीवाईक्यू कुछ लोग लगाते हैं और कुछ लोग ना बहुत अच्छे रैंकर्स रहते हैं, कुछ लोग पीवाईक्यू लगाते हैं और कुछ लोग का स्कोर कार्ड तक नहीं आता।
हम्म।
तो मैं देखता हूँ कि पर्सन टू पर्सन पीवाईक्यू एक, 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 एक ऐसा स्टूडेंट है जो पीवाईक्यू लगाया लेकिन उसका स्कोर कार्ड नहीं है। एक ऐसा एक स्टूडेंट है जो पीवाईक्यू लगाया जो बोल रहा है मेरा सर 200 रैंक है, मैं, मेरा सर अंडर 100 रैंक है। तो मेरे को लगता है कि पीवाईक्यू लगाने का तरीका बड़ा इंपॉर्टेंट है कि पीवाईक्यू अगर आप लगा रहे हो तो आप सिर्फ क्वेश्चन का सॉल्यूशन के लिए लगा रहे हो कि पीवाईक्यू एनालिसिस के लिए लगा रहे हो।
हाँ बिल्कुल। एनालिसिस पीवाईक्यू सर एनालिसिस के लिए ही लगाना है, जैसे कि आपने एक बार विड्थ देख लिया कि ये टॉपिक के इतने क्वेश्चन आते हैं, ये इंपॉर्टेंट है मेरी चीज़ें, मैंने पढ़ लिया इसके हिसाब से सब चीज़ कर लिया सर। प्रीवियस ईयर चलिए ठीक है सर, आपने ट्रेंड देख लिया, एनालिसिस कर लिया कि कैसे क्वेश्चन आते हैं, क्या सब्जेक्ट है, लेकिन जैसे आपने बोला ना सर पीवाईक्यू लगाने के बाद भी कुछ के कम आते हैं कुछ ज़्यादा है, तो एक्चुअल में क्या है सर ये डिफरेंस टेस्ट करने वाली चीज़ें हैं। जैसे आप कोई टेस्ट देते हो टेस्ट सीरीज वाली चीज़, तो आपने पूरी चीज़ें कवर कर ली, लेकिन आप खुद को टेस्ट नहीं करते।
हम्म।
आप एग्जाम से एक महीना पहले खुद को टेस्ट करना स्टार्ट करो, क्योंकि सर गेट जैसे एग्जाम में अगर आप थोड़ा सा इधर भी अगर आप उनका सब आता है आपको, लेकिन आप अगर आंसर में भी रेंज में भी गड़बड़ हुआ तो वो क्वेश्चन नेगेटिव है या फिर दो नंबर गए आपके। तो मुझे लगता है कि प्रीवियस ईयर एनालिसिस के लिए सही है, बाकी जो स्कोर बढ़ाने वाली बात है वो आप टेस्ट सीरीज से फोकस करो, क्योंकि आप अप्रोच बनाओगे। जिससे मैं भी इस बार गया गेट के लिए तो मेरा सबसे पहला था कि ठीक है मेरे को सारी चीज़ें आती हैं, मैंने इन डेप्थ सारी चीज़ें पढ़ी हैं, लेकिन एक बार अप्रोच तो देखें क्या है, कैसे क्या रखना है। जैसे कि दो नंबर क्वेश्चन पहले करो क्योंकि गलती होने के चांस ज़्यादा है, पूरा आपको जीरो से स्टार्ट कर करके लास्ट तक सही आना है। तो ये अप्रोच पता चलता है टेस्ट सीरीज वगैरह से कि क्योंकि कई लड़कों को होता है कि आप अभी मैं अगर घर पे दूँ क्वेश्चन तो शायद लगा दें, एग्जाम में क्वेश्चन सिंपल क्वेश्चन होगा तो शायद ना लगे, तो ये परफॉर्मेंस वाली प्रेशर है, तो, तो वो आप टेस्ट से इम्प्रूव कर सकते हो।
हम्म। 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 वो एग्जाम का प्रेशर ही तो होता है।
वो आप टेस्ट दो, जो भी टेस्ट सीरीज आप जैसे जो लोग इसके gate gate academy ज्वाइन किए होंगे, टेस्ट सीरीज है तो उसको पूरा फॉलो करो लास्ट में, और प्रीवियस ईयर सर एनालिसिस के लिए और विड्थ देखने के लिए कि क्योंकि सर जब वो कोई चीज़ पूछते हैं, कोई टॉपिक आईआईटी पूछती है तो वो एक्सटेंड भी करती है चीज़ों को।
हम्म।
कि मान लीजिए कि इस दिन शॉक वेव का जैसे क्वेश्चन बनाया तो बहुत सिंपल क्वेश्चन पहले साल आया, इस बार भी सिंपल क्वेश्चन था, बस पता होना चाहिए था कि बस तरीका कि ये चीज़ का ग्राफ का मतलब क्या है, इस ग्राफ का प्लॉट का मतलब क्या है।
तरीका चेंज कर देते हैं।
पिछले साल अगर देखोगे तो एक दो साल पहले तो कुछ ग्राफ बना के क्वेश्चन आया था शॉक वेव का, इस बार बस डेटा में दे दिया कि ये बताओ, तो एक्चुअल में उसमें बस बहुत सिंपल सा चीज़ था, वो आप अगर सर्च कर लो आप कहीं से या फिर तो वो आपको एडवांटेज में ले जाता है ना। अब दो नंबर आप फ्री में पा गए जो बहुत।
नहीं, और मेरा ऐसा लगता है कि जैसे आप पीवाईक्यू अगर बना रहे हो तो पीवाईक्यू में जैसे कोई किसी क्वेश्चन को आप बना रहे हो तो आप उसको थोड़ा एनालिसिस करो, उसमें जो पूछा गया है वो तो ठीक है, वो तो उसका सॉल्यूशन भी वहीं पे है, आप उससे रिलेटेड ये भी देखो कि और क्या क्या पूछा जा सकता है।
हम्म। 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 हम्म हम्म। या बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
आप ना, मेरे को लगता है अगर कोई ना पिछले पंद्रह साल के पीवाईक्यू की हर क्वेश्चन में पॉसिबिलिटी भी खोज लेगा, दस साल भी ना, दस साल के भी पीवाईक्यू के क्वेश्चन की पॉसिबिलिटी खोज लेगा ना, तो इवन उसको एक आइडिया और पता चल जाएगा नया क्वेश्चन के बारे में, क्योंकि वो वहीं पे छुपा हुआ है क्वेश्चन, लेकिन उस समय वो एक ही पूछ सकते थे तो एक पूछे, लेकिन आज से पांच साल बाद कुछ नया पूछेंगे तो मेरे को लगता है पीवाईक्यू को ना एक अच्छे तरीके से एनालिसिस करना चाहिए।
हम्म। दस साल भी सर काफी है, दस साल भी काफी। बिल्कुल बिल्कुल सर बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म, तरीके से बिल्कुल सर बिल्कुल।
और मेरे को एक चीज बताओ, जैसे टेस्ट सीरीज इतने सारे लोग देते, तुम तुम टेस्ट सीरीज के लिए कोई अलग से कॉपी बनाते थे कि नहीं?
हम्म।
टेस्ट सीरीज के लिए कोई अलग से कॉपी नहीं बनाते थे?
सर टेस्ट सीरीज में मैं सर एक चीज़ फोकस करता था मैं, टेस्ट सीरीज जो भी दिया या फिर जो, तो जैसे मान लीजिए कि एग्जाम में कोई गलती होने वाली, जैसे जो सिली मिस्टेक मैंने किया अभी बताया जो डिस्कस कर रहे थे हम लोग, ठीक है वो तो सिली मिस्टेक्स में आ गया काउंट, लेकिन जो चीज़ें मैं अवॉइड कर सकता हूँ कि सर जैसे कि क्या है कि इंटीजर टाइप क्वेश्चन है तो कुछ चीज़ें ध्यान रखनी होती हैं कि आप राउंड ऑफ करके बताओ, ऐसे आंसर लिखो वैसे आंसर लिखो, तो ये सब चीज़ें आपको टेस्ट सीरीज से पता चलती हैं। और जब भी मैं, मुझे लगता था ये गलती मेरे को रोकना चाहिए तो मैं इसको नोट डाउन जरूर करता था कि मैं ये टेस्ट दिया। अब मैं क्या करता था कि एग्जाम से एक महीने पहले पूरा पूरा टेस्ट सीरीज दिया मैंने, अपने पूरी चीज़ कवर कर ली, एग्जाम से एक महीने पहले मैं अपने टेस्ट सीरीज दूंगा और शॉर्ट नोट्स बन जो बनाए मैंने अपने खुद से या फिर जहाँ से भी मैं ऑनलाइन भी बहुत सारे, अरे आजकल तो मार्केट में भी शॉर्ट नोट्स मिलते हैं, ऐसे कुछ कि आप गाइड मिलते हैं, आप तैयार कर लो वहाँ से कर सकते हो, कोई ऐड ऐड कर ले सकते हो या तो अपनी चीज़ें बनाओ। तो एक महीने जैसे मैंने टेस्ट सीरीज दिया और शॉर्ट नोट्स कर रहा हूँ, टेस्ट सीरीज देते जा रहा हूँ।
हम्म।
उस टेस्ट सीरीज का सर फायदा क्या है कि मतलब जैसे जब मैंने पहले टेस्ट सीरीज दी तो कुछ, क्योंकि आप सब क्वेश्चन आता है आपको, अच्छी बात है, लेकिन बहुत सारे सिली मिस्टेक्स कर दोगे पहले जब स्टार्ट करोगे तो। तो मेरे कुछ sixty seventy sixty five seventy marks बने होंगे ऐसे जब पहला मैंने मॉक दिया होगा तो। तो उससे डरना नहीं है कभी भी कि ये क्या हो गया, क्योंकि फाइनल फाइनल है।
हम्म।
अगर सत्रह को मेरा एग्जाम है तो सोलह तक मेरे को सीखना है, क्योंकि सीखना है मेरे को अपने चीज़ों को ओवरकम करना होता है, चाहे मैं चालीस पचास के रेंज में हूँ, साठ सत्तर के रेंज में हूँ, अस्सी नब्बे के रेंज में हूँ।
यस। जब तक मेन एग्जाम नहीं हुआ तब तक तो अभी स्टोरी बची है।
हाँ तब तक मैं, हाँ बिल्कुल बिल्कुल स्टोरी बची सर। और लास्ट मेरा मानना भी यही है कि लास्ट दिन तक खेल होता है, सारे एग्जाम में लास्ट दिन तक आप खेल कर सकते हो।
हम्म।
कई लड़के होते हैं कि अरे यार एक महीने पहले टेस्ट कैसे खराब हो गया ये वो, तो ये नहीं करना। जैसे मैं क्या करूंगा कि मैंने टेस्ट दिया तो ये देखूंगा कि मेरी गलती कहाँ नहीं होनी चाहिए थी।
हम्म।
अब जैसे कुछ कुछ चीज़ें तो चलो ठीक है, आप कॉन्सेप्ट नहीं पता तो गलती हो गई तो अलग बात है, कॉन्सेप्ट ही नहीं पता था, लेकिन अगर आपको आता है फिर आपने क्या गलती की, तो वो चीज़ को मैं नोट डाउन करता था, उसको नोट डाउन करता था।
अच्छा, उसको नोट डाउन करते थे।
सर आपने बोला ना कि अलग से बताने से क्या था, तो वो मैं अपना स्ट्रेटेजी में लिख गया कि ये इस एग्जाम की स्ट्रेटेजी है, अगर मैं कोई और एग्जाम लिखता हूँ तो मेरी उस एग्जाम की स्ट्रेटेजी जैसे गेट में ये स्ट्रेटेजी है कि ऐसे मिस नहीं करनी चीज़ें, तो वो चीज़ें मैं अपने पास रखता हूँ।
हाँ। ओके।
अब क्या होगा कि एक महीना जब आप जब एक महीने से स्टार्ट करोगे, एक महीने पहले से टेस्ट सीरीज स्टार्ट करोगे आप, तो लिखोगे चीज़ तो उस समय हो सकता है कि ज़्यादा हो, लेकिन आप थ्रू आउट जब जाते जाओगे तो लास्ट में जब पहुंचोगे तो बस चार पाँच चीज़ों को आपको ध्यान में रखना होगा।
हम्म। हम्म।
जब लास्ट में आप वो कम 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 होते जाएँगे बिल्कुल सर।
क्योंकि धीरे धीरे वो चीज़ें कम भी तो होती जाएगी।
अब मेरा टारगेट भी यही है कि मैं अगर दस करता हूँ पहली बार तो दूसरी बार नौ गलती करूँ, आठ गलती करूँ, जित कम करूँ, दस से ऊपर ना जाए। फिर वो थोड़ा सा हो जाता है कि तो क्योंकि आप कुछ सीख नहीं रहे, अगर ज़्यादा कर रहे हो तो, तो अपनी गलतियों से सीखना है मुझे लगता है, गलतियों को नोट डाउन करना है।
यस
और टेस्ट सीरीज काफ़ी हेल्पफुल है इस चीज़ में, अपनी स्ट्रेटेजी को डेवलप करने के लिए, और एक्यूरेसी और जो भी स्पीड है।
हम्म।
जिसे इस बार भी सिक्सटी फाइव अच्छा पेपर था, लेकिन मुझे लगता है कि हाँ five to ten five minute short हो सकता हूँ मैं, कि हो सकता है एक आध क्वेश्चन में जो गलती और रुक जाती, अगर पाँच मिनट और होते तो एक आध क्वेश्चन में रिवाइज कर लेता तो शायद हो सकता है गलतियाँ ना होती उसमें।
ओके ओके
तो फाइव टू टेन मिनट ही शॉर्ट रहा, ठीक है, उतना फर्क नहीं पड़ता। अगर आप सिक्सटी फाइव में सिक्सटी थ्री क्वेश्चन को भी टाइम दे पाते हो तो काफ़ी बहुत है, बहुत सिक्सटी भी करते हो बिल्कुल सर, बिल्कुल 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 sir, बहुत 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 सर।
तो भी मैं तो बोलता हूँ कि सिक्सटी तक अगर आप सही अटेम्प्ट सही तरीके से जाते हो सिक्सटी क्वेश्चन तो that is very very good. मेरे को एक चीज़ बताओ, जैसे 97.01 बहुत ही बिग मार्क्स एक्चुअली, तो क्या टेस्ट सीरीज में मॉक टेस्ट पेपर में कभी भी 90 को क्रॉस किए कि मॉक टेस्ट पेपर में 90 को क्रॉस नहीं किए?
बिल्कुल नहीं सर, नहीं बिल्कुल नहीं सर,
टेस्ट टेस्ट जो पेपर होता था उसमें उसमें कभी भी 90 को क्रॉस नहीं किए मॉक टेस्ट पेपर में,
नहीं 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 बिल्कुल सर, बिल्कुल। अगर आप चलिए किसी भी टेस्ट सीरीज उठा के देखिए, जो टॉपर भी होता है, हाँ ये रहा कि मेरी रैंक अच्छी रहती थी, टॉप ट्वेंटी में होऊँगा, टॉप टेन में भी हो सकता हूँ, ये रहा ना, नहीं बिल्कुल हो ही नहीं सकता, क्योंकि सर कोचिंग अपना स्टैंडर्ड थोड़ा रखता है।
लेकिन मार्क्स कभी 90 को क्रॉस नहीं हुए। हम्म।
कोचिंग कुछ भी अब थोड़ा सा, जैसे क्या है कि अ, मेरा जो बताया कि मैं स्कोर इतना अच्छा क्यों कर पाया कि प्रीवियस ईयर एनालिसिस वाली चीज़, तो मेरे को ये चीज़ पता है कि कोचिंग सर कुछ चीज़ें अपनी रखती है, तो उससे घबराना नहीं है, क्योंकि वो आपको बेनिफिशियल ही है।
हम्म। हम्म।
जो जिसे अगर आप कोई भी पेपर देने जाते हैं तो जो प्रीवियस ईयर जो बोला एनालिसिस, तो एट्टी परसेंट क्वेश्चन मान के चलिए कि उस एनालिसिस पे आपके बेस्ड होंगे जो आपने प्रीवियस ईयर लगाए, ट्वेंटी परसेंट यही चीज़ हेल्प करती है जो कोचिंग कुछ प्रोवाइड करता है।
हम्म।
आप कुछ देखते हो कहीं से कोई टेस्ट में चीज़ें मिलती हैं तो ट्वेंटी परसेंट फिफ्टीन परसेंट वही चीज़ें होती हैं, हेल्प करती हैं वो चीज़ें।
और वो और, और, और वो अपने को नोट भी करना चाहिए। मेरे को एक चीज बताओ कि मॉक टेस्ट पेपर में मैक्सिमम मार्क्स तुम्हारे कितने हैं? जितने भी मॉक टेस्ट पेपर दिए उसका maximum marks 80 marks, 80 81 मान लेते, इतने आया होगा।
Seventy eight seventy eight eighty marks, eighty marks, हाँ एटी एट्टी एट्टी तो एटी मार्क्स।
तो ये देखो बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट लोग ना ये सोचते, अभी कई लोगों से मैं पूछूँगा कि गेट में 97 मार्क्स आए, तो मैं अगर उनसे पूछूँ कि आपको क्या लगता है कि मॉक टेस्ट पेपर में कितने आते होंगे, तो लोगों का कहना है कि सर 95 तो आते होंगे ना सर, तभी तो 97 है।
नहीं नहीं ऐसा
जबकि मैं स्टूडेंट को बताना चाहता हूँ कि ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आपके अगर आपके मॉक टेस्ट पेपर में 60 नंबर आ रहे हैं तो गेट के पेपर में भी आपके 75 आ सकते हैं, बिल्कुल आ सकते हैं।
बिल्कुल नहीं सर, बिल्कुल आएँगे सर।
तो ये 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 सोच कभी भी नहीं होना चाहिए कि मॉक टेस्ट पेपर में मेरे 50 आ रहे तो अब तो मेरा कुछ नहीं हो सकता, आपके बिल्कुल बहत्तर नंबर आ सकते हैं मेन पेपर में। तो आपका जब तक लास्ट तक एग्जाम नहीं हुआ तब तक देख सकते हो। देखो हमारे सामने ही है, आपके कभी भी 80 81 से ज्यादा नहीं गए, वो भी मैक्सिमम बात कर रहा हूँ ना, कई बार तो हो सकता है 70 में भी आए होंगे, 65 से 65 से स्टार्ट हुआ है बोल रहे हैं।
सेवेंटी सिक्सटी फाइव से स्टार्ट किया सर, वो हो सकता है
उसके बाद देखो गेट के पेपर में देखो सीधे ही 97.01 इतने मार्क्स आना, इसका मतलब है कि आपको लास्ट दम तक अपने एक्यूरेसी, एक दिन तक भी आपको अपनी एक्यूरेसी में काम करना, अपनी स्पीड में काम करना, अपनी अपनी जो मिस्टेक्स है उसमें काम करना है। मैं क्या बताऊं कि कई लोग बोलते हैं कि सर हम मिस्टेक्स मार्क्स भी करते हैं उसके बाद भी मिस्टेक हो ही जाती है, उस मिस्टेक को अवॉइड नहीं कर पाते।
तो ऐसा क्या ऐसा क्या प्रॉब्लम होता है कुछ लोगों के साथ कि अपनी मिस्टेक्स करते हैं नोट करते हैं तो भी अवॉइड नहीं कर पाते?
एक्चुअली भूल जाते हैं, जिससे मैंने बोला कि नोट डाउन करता हूँ मैं तो नोट डाउन करने का सर सबसे बड़ा फायदा क्या है, किसी भी चीज़ को आप लिखते हो ना तो दिमाग में छपती है चीज़ें।
हम्म।
क्या होता है कि आप रिवीजन के समय भी मान लीजिए कि फार्मूला है, कोई टफ फार्मूला है, तो आप ऊपर ऊपर से पढ़ लो, ठीक है, ऊपर ऊपर से एक चीज़ पढ़ लिया।
हम्म।
एक होता है कि आप आप लिख के पढ़ रहे हो कि ये फार्मूला थोड़ा थोड़ा गंदा फार्मूला है तो थोड़ा लिख के पढ़ते हैं। तो कुछ लोग होते हैं जो ऐसे ही चल रहा है पूरे साल ऐसे ही चलेगा कि मन से ही टेन पॉइंट थ्री तो वन पॉइंट जीरो थ्री है मान लीजिए, तो वो जब अगर आप ऐसे याद किए ओरली तो वो टेन पॉइंट थ्री भी हो सकता है, लेकिन आप जब लिख के करोगे ना तो वो आपकी दिमाग में फिक्स है चीज़ें।
हाँ। यस।
तो जब मैं गलतियां करता था तो वो लिख नोट डाउन कर रहे हो आप, तो बार बार देखो कि मैंने क्या गलती की उसको, वो आपके फिर दिमाग में चला जाती हैं चीज़ें।
हम्म।
हो सकता है कि आ, हो सकता है कि एक टेस्ट में ना फॉलो करो लेकिन दूसरे में जरूर कर दोगे।
हम्म।
तो आप ये बेनिफिट है टेस्ट सीरीज जो देने का और वो गलतियां नोट करने का, और उसको बार बार देखो, कोई बात नहीं एक गलती दो बार करते हो क्या दिक्कत है।
हम्म।
ये सब बात हुई कि फाइनल डे फाइनल डे उस दिन नहीं होना चाहिए, उससे पहले तक मेरे को सीखना जितना तो, तो प्रैक्टिस जिसकी वजह से आपको रुकोगे। और ये नहीं सोचना है सर कि घबराना नहीं है कि आज कर रहा हूँ कल कर दिया तो उस दिन भी हो जाएगा, ऐसा नहीं करना सर। वो अपने आप अगर आप सोच रहे हो सोच रहे हो तो दिमाग की चीज़ें अपने आप एडजस्ट होती रहती है। एक थोड़ा टाइम देना चाहिए बस।
हम्म।
अब ये नहीं कि पाँच दिन पहले लेके बैठ गए और सोच रहे हैं कि पाँच दिन में सब कर देंगे, तो ऐसा नहीं होता है। महीने दो महीने पहले आपको टेस्ट सीरीज पे जाना पड़ेगा, तो वो चीज़ें चीज़ें प्रोसेस है और रिजल्ट आएगा सर। ऐसा नहीं है क्योंकि जब जितने लड़कों को भी देख रहा हूँ, मेरे दोस्त भी हैं चाहे मैं ही हूँ, तो ऐसा नहीं कि रिजल्ट हो सकता है कि दो ना आए, बीस रैंक आए, दस आए, लेकिन आएगा रैंक।
हम्म।
ऐसा नहीं कि नहीं आएगा। अगर अपने प्रोसेस पे आप काम कर रहे हो तो रैंक रैंक आएगा, बिल्कुल आएगा।
तो सर रैंक आएगा। ठीक है, चल थोड़ी सी लाइट मूड में बात की जाए तो अ, अ, थोड़े से घर की बात की जाए तो पापा क्या करते हैं, मम्मी, और कहाँ से हो तुम एक्चुअली?
हम्म। सर तो मैं हूँ गौरा गांव, गौरा गांव है, गाजीपुर मेरे डिस्ट्रिक्ट है। बनारस से एटी टू हंड्रेड किलोमीटर दूर हूँ। बनारस बनारस बहुत लोगों को पता होगा।
ओके। और जो विलेज बोल रहे हैं कौन सा बोल रहे हैं?
गौरा गांव, ये यूपी और बिहार के बॉर्डर पे है।
गौरा गाँव, बॉर्डर पे। तो कितनी पॉपुलेशन होगी उस विलेज की, कितनी पॉपुलेशन होगी?
एक्चुअल में सर अ, मुझे लगता है four thousand, four to five thousand.
four फोर फाइव थाउजेंड के आसपास होगी।
हाँ, टू थाउजेंड वोटर हैं तो मान के चलिए थर्टी फाइव hundred, four thousand हो।
उतना तो हो गई करके।
हाँ, पापा हैं सर गवर्नमेंट जॉब में है, गवर्नमेंट स्कूल में टीचर है, इंटर कॉलेज में।
ठीक है, पापा क्या करते हैं? वहीं पे?
हाँ, वहीं पे वन दो किलोमीटर दूर होगा मेरे पापा का घर मेरे घर से।
हाँ हाँ।
और खेती भी करते हैं बाबा मेरे। जिस स्कूल में पढ़े हैं, जिस स्कूल में पढ़े हैं, हाँ हाँ सब चीज़ जिस स्कूल में पढ़े हैं उसी स्कूल में टीचर भी है मेरे पापा, जहाँ से पढ़ा ट्वेल्थ तक।
अच्छा ओके। तो ए- हमारे पास लैंड वगैरह भी है एग्रीकल्चर? हाँ। अच्छा, जहाँ से पढ़े हैं। तुम्हारा एजुकेशन भी वहीं पे हुआ स्कूल का?
हाँ, टेंथ तक, टेंथ तक मैं गाजीपुर में ही स्कूलिंग करा, टेंथ तक गाजीपुर में रहा।
टेंथ तक वहीं पे पढ़े, उसके बाद इलेवन ट्वेल्थ?
इलेवन ट्वेल्थ बनारस में आएगा आईआईटी के लिए मैं, जैसे कि ये बात हुई बनारस में।
अच्छा, बनारस के लिए, बनारस में फिर आगे अपनी मम्मी?
हाँ, मम्मी हाउस वाइफ है, और मेरे भाई, एक भाई है बड़ा और एक बहन है छोटी।
ओके
तो भाई तो बैंक में है, एक्सिस बैंक में है, और बहन एमसीए कर रही है, एच बी टी यू एक कॉलेज है, यू पी टी यू का गवर्नमेंट कॉलेज है क्या।
ओके ओके। मेरे को बताओ कि घर का माहौल तुम्हारा कैसा रहा है बचपन का कि तुम जो स्टडी वाला जो माहौल रहता है, क्योंकि एक मिडिल क्लास फैमिली में बड़ा डिसिप्लिन वाला पार्ट रहता है, तो वो कैसा रहा है?
हाँ हम्म हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। सर जैसे कि मेरे घर में एक चीज़ बहुत अच्छी है कि मेरे जैसे जो पिछली जनरेशन है तो सब कज़न पापा के कज़न या बड़े लोग जो भी मिला के तो सब गवर्नमेंट जॉब में है। तो मेरे गवर्नमेंट एक है कि जो घर पे रहे हैं हमेशा कोई दिक्कत नहीं है लेकिन बाकी लोग गवर्नमेंट जॉब में किसी ना किसी में कोई एयरफोर्स में कोई कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ है मतलब।
सब गवर्नमेंट जॉब में है।
तो ये चीज़ मतलब मुझे लगता है कि वो और भी पहले से है। दादाजी लोगों ने बहुत मेहनत की फोकस रखा पढ़ाई की चीज़ों में और मुझे लगता है कि यही फ़ायदा इस चीज़ को माहौल मेंटेन किए हुए हैं।
हम्म।
और इस जनरेशन में भी खैर इतना कंपटीशन टफ हो गया है खैर लेकिन फिर भी ये है कि सबने पढ़ाई करी है सब अपना अपना पढ़ाई के थ्रू ही कुछ कर रहे हैं जो भी अर्न कर रहे हैं वो भी कर रहे हैं लाइफ में तो पढ़ाई के थ्रू ही।
हम्म। हम्म।
तो पढ़ाई का माहौल हाँ शुरू से अच्छा रहा। अब ये है कि आप कुछ भी करो आप भले कम ले आओ ज़्यादा ले आओ फ़र्क नहीं पड़ता लेकिन आप पढ़ो एक लेवल तक आप पढ़ो।
हम्म। हम्म।
ये रहा है शुरू से माहौल मेरे यहाँ और
तो घर घर वा, घर में घर वाला जो पार्ट रहा है वो हमेशा उस बेसिस पे रहा है कि भाई नहीं हमको डिसिप्लिन में रहना है, अटेंटिव रहना है, स्टडी करना है।
हम्म, हाँ हाँ।
तो ओवरऑल ब्रदर सिस्टर सबके बीच में।
बिल्कुल डिस डिसिप्लिन भी है सर डिसिप्लिन वाली बात भी है और मुझे लगता है कि सर घर वालों ने फ्रीडम दे रखी है।
ओके।
तो वो डिसिप्लिन अब फिर खुद लड़का ले आता है। मतलब मेरे को जैसे मेरे को कभी किसी को रोका नहीं गया कि ये मत करो वो मत करो।
हम्म। हम्म।
तो सर आप जब रोकते हो ना कई चीज़ों को तो फिर वो निगेटिव में भी जा सकता है।
हम्म।
तो हो सकता है कि अगर आप कुछ भी कर रहे हो लाइफ में तो वो थोड़ा फ्रीडम जरूरी है जो घर वालों ने मेरे को दिया कि आप चूज़ कर पाओ चीज़ों को कि मैं ये करना चाहता हूँ।
हम्म।
जैसे कि आपने बोला कि, कि बहुत सारे पैकेजेस मिलते हैं बहुत पैसे आईआईटी नॉन कोर और ये सब जाते हैं जो लड़के तो वो मेरे दिमाग में कभी नहीं रहा ना कभी घर वालों ने बोला कि आपको ये करना है ये करना है ऐसे करना है कभी नहीं। बहुत लोगों के पेरेंट्स करते हैं कि आप कोडिंग करो ये करो ऐसे जाओ लेकिन मेरे घर पे ऐसा कभी नहीं रहा कभी नहीं रहा बिल्कुल।
ऐसा कभी नहीं हुआ।
उसका एडवांटेज है कि मैं चीज़ों को जिसे मैं प्रिपरेशन थोड़ा let start किया कॉलेज से निकलने के बाद यही फैक्टर रहा कि क्योंकि बहुत सारे लड़के जॉब लेते हैं अच्छे पैसे कमाते हैं तो आप अब जैसे कि बहुत सारी चीज़ें नहीं समझ में आती कहीं को कि मैं क्यों नॉन कोर जाऊँ।
हम्म। हम्म।
अगर मैं Civil Engineering से बीटेक कर रहा हूँ आईआईटी कानपुर तो मैं क्यों नॉन कोर जाऊँ? पहली बात तो ये है अगर मैं क्यों सीख रहा हूँ मैं इस सब्जेक्ट्स को मेरे सब्जेक्ट का मतलब क्या हुआ? और जब इसमें अच्छा कर सकता हूँ तो इसी को करूँ क्या दिक्कत है?
हम्म। नहीं, और और डिपेंड करता है ना कि आपका अपना खुद का इंटरेस्ट कैसा है, हम चीज़ों को कैसे करना चाहते हैं।
इंटरेस्ट बिल्कुल सर बिल्कुल।
तो ओवरऑल मतलब घर का माहौल ऐसा पढ़ने वाला हमेशा से रहा है और बड़ा सपोर्टिव रहा है इस तरीके से।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल सर। बाकी बेसिक एजुकेशन गाजीपुर से ही टेंथ तक रहा हूँ ऐसा नहीं कि मैं गाँव पे भी एट्थ तक गाँव पे ही रह के बसेज वगैरह आती थी जो भी तो गाँव हाँ नहीं नहीं सर अ, मतलब मीडियम से मुझे लगता नहीं कि उतना फ़र्क पड़ने वाला है किसी भी फिर भी सीबीएसई बोर्ड तो था सीबीएसई हाँ।
हम्म, तो टेंथ तक पूरा हिंदी मीडियम रहा है, लेकिन फिर भी सीबीएसई बोर्ड तो था वहाँ पे। मेरे को एक चीज़ बताओ यार कि जैसे अभी इलेक्ट्रिकल में हमारा गौरव कुमार जो है वो बिहार पटना से ए I R one, तो मैं इतने सारे टॉप रैंकर्स वाले लोगों के ले रहा हूँ और इतने सालों से ले रहा हूँ, लोगों को देखते जाता हूँ।
हम्म हम्म हम्म।
यूपी और बिहार में जब भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की बात आती है तो बहुत अच्छे अच्छे रैंकर्स, मतलब इधर तक भी 200-300 में भी सिंगल डिजिट में भी यूपी बिहार के लोग बड़ा अच्छा कंपटीशन, अच्छा अच्छा फाइट करते हैं, बड़ा अच्छा अच्छा स्कोर लाते हैं। बहुत बड़ा नंबर में यूपी बिहार के जो लोग हैं वो बहुत ही अच्छा स्कोर करते हैं।
क्या यूपी बिहार में जो स्टूडेंट लोग रहते हैं वो क्या ऐसा माइंड सेटअप रहता है कि इतना डिसिप्लिन या कंसिस्टेंसी इतने अच्छे से कॉम्पिटिटिव एग्जाम को इतने अच्छे से हैंडल कैसे करते हैं? मतलब compare to other state, student to student होता है, उसका स्टेट से कोई लेना देना नहीं, लेकिन फिर भी मैं जनरलाइज जब करता हूँ तो मैं देखता हूँ कि यूपी बिहार के स्टूडेंट जो रहते हैं, चाहे वो सिविल सर्विसेज हो चाहे फिर वो गेट का एग्जाम हो, वो उनका माइंड सेटअप कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए इतना गुड कैसे होता है?
बिल्कुल बिल्कुल। तो सर बेसिक अगर इसको स्टार्ट करेंगे, जैसे मैंने भी सोचा ये चीज़ की क्यों है ऐसा, क्योंकि सिविल सर्विस में जाएंगे आप तो मिलेगा हमको लोग, यूपी बिहार के लोग मिलेंगे, कोई किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम जाएंगे तो अभी बीटेक के बाद ज़्यादा, बीटेक से पहले हो सकता है बहुत लोग आईआईटी की तैयारी कर रहे हैं या फिर किसी भी एग्जाम के तो और भी जगह के लोग हैं, लेकिन जो पढ़ने वाली चीज़ है कंसिस्टेंसी रखनी है आपको।
इसलिए तो बोल रहा हूँ। हम्म,
चार साल बीटेक करने के बाद भी आपको इतने पैसे मिल सकते थे प्राइवेट, लेकिन उसके बाद भी आपको कंसिस्टेंट रहना है अपनी पढ़ाई में। तो अगर बैकग्राउंड चेक किया जाए, मुझे लगता है कि ये वाली जो एनर्जी आती है ये गाँव के होने से आती है। मुझे लगता है कि जो थकने वाली नहीं वाली बात है ना कि मैं कभी भी स्टार्ट कर सकता हूँ, तो ये पेरेंटिंग वाली चीज़ है, क्योंकि आप पापा भी आपके किसान हैं, खेती करते हैं, एक ही चीज़ आप बार बार करते हो, बहुत मेहनत करते हैं गाँव के लोग, मतलब
हम्म, हम्म। हाँ, वो मैं वो I agree, वो मेरे को पता है।
कि तो वो चीज़ रह, वो चीज़ अगर हम लोग के जीन में है कि ये नहीं है कि ये करके थक गए, जिस तुरंत हमें रिजल्ट नहीं चाहिए, कि हमें ये नहीं है कि एक साल में तुरंत रिजल्ट चाहिए, कोई बात नहीं एक साल में नहीं आता तो मैं दूसरी साल लगूंगा।
हाँ। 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 तो इतना माइंड सेटअप इतना गुड रहता है कि एक साल में नहीं आया तो चलो अगले साल भी फाइट करेंगे, दो साल में नहीं आया तो तीसरे साल भी फाइट करेंगे।
हाँ बिल्कुल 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 सर, तीसरे साल बिल्कुल सर बिल्कुल।
ये, ये माइंड सेटअप कहाँ से आता है?
क्योंकि सर ये केवल खुद के लिए नहीं हो रहा है कोई भी चीज़, मैं खुद के लिए नहीं आया हूँ यहाँ पे। अगर मैं सर यहाँ बैठा हूँ तो पूरे गांव के लिए हूँ, पूरे समाज के लिए हूँ, हर एक चीज़ के सबका देख रहा हूँ सर, वो क्योंकि वो उनको पता है कि ये कुछ कर सकता है, वो भी काफ़ी पूरे गाँव से अभी रिजल्ट आई एस का, तो अभी चलिए आपको वीडियो दिखाऊंगा इंटरव्यू के बाद, तो पूरे खुश हैं लोग। मतलब अगर कुछ आप करते हो, छोटी सी भी चीज़ है, ऐसा नहीं कि बहुत बड़ा कर दिया आपने, कुछ भी अचीव करते हो तो मुझे लगता है कि वो साथ मिलके जो है ना, साथ मिलके जो रहने वाली फीलिंग है वो इधर के लोगों में नहीं है जो बाहर पहले से निकल गए हैं या फिर जो, क्योंकि ऑप्शन ही नहीं है।
हम्म।
गांव में एक गांव है आप रहते हो, वहाँ पे सारी चीज़ें सीखते हो, तो जो लोगों का इंटरेक्शन है, जब लोगों के लिए काम करना चाहते हो आप, तो वो अपने आप मोटिवेशन आएगा।
वो आता है मोटिवेशन।
वो अपने मोटिवेशन, जब अपने लिए नहीं जी रहे हो दूसरों के लिए जी रहे हो, तो आप फिर कुछ भी कर सकते हो, दस घंटे पढ़ सकते हो, पंद्रह घंटे भी।
हम्म।
अगर मैं अपने लिए ही जीता तो मैं कभी इस लाइन में नहीं आता। हाँ।
ओके, मेरे को बताओ जैसे रिजल्ट आया तो पापा कैसे, मतलब कि हाँ ठीक है अच्छा किए कि एकदम हैप्पी कि हाँ ठीक है चलो अच्छा किए?
अरे <laughs> बिल्कुल सर, वो तो अ, अ, नाच ही रहे हैं, मतलब <laughs> दो दिन से तो नाच रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। मतलब बड़ी चीज़ है ना सर, गांव के लिए बहुत बड़ी चीज़ है। अम, सोच पाना भी बहुत बड़ी चीज़, सोचते नहीं है सर गांव के लड़के, मतलब पता भी नहीं, अवेयरनेस नहीं है इतनी। लेकिन तो अब जैसे कि और भी जैसे गेट में रैंक आई मेरी, या फिर और भी जो एग्जाम मैंने दे रखा, तो एक्सपेक्ट कर रहा हूँ चीज़ों को, तो अ, वो अपने आप अपने आप में बड़ी चीज़ है। और घर वाले भी जानते हैं कि काफ़ी मेहनत, बचपन से मेहनत किया तो खुश तो।
मान बड़ा मेहनत किया। तुम तुम तुम्हारा लाइफ का कुछ ऐसा ऑब्जेक्टिव है कि तुम आगे चल के जब जिंदगी में इतना अच्छा कर रहे हो तो आगे चल के तुम अपने गांव के लिए, सोसाइटी के लिए कुछ करो, ऐसा ऐसा कुछ माइंड सेटअप है?
बिल्कुल बिल्कुल है सर, बिल्कुल है, उन्हीं के लिए करना है सर, हमेशा उनके लिए ही करना है सर, उनके लिए ही जीना भी है।
उनके लिए करना है। ओके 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 अब सीधे अपन इस पे आते हैं। तो जैसे अभी स्टूडेंट लोग बहुत प्रिपरेशन करते हैं, अपने शॉर्ट नोट्स बनाते हैं, जैसे तुम भी शॉर्ट नोट्स अपने बनाए हो, उसके बाद टेस्ट सीरीज देते हैं, फिर रिवीजन करते हैं।
बिल्कुल। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो अगर मैं बोलूँ कि रिवीजन और टेस्ट सीरीज दोनों को कितना वेटेज तुम देते हो कि अगर एक स्टूडेंट बोले कि सर एकदम मेरे को दोनों में एकदम ज़्यादा फर्स्ट प्रायोरिटी पे क्या रखना चाहिए, रिवीजन या टेस्ट सीरीज, तो तुम्हारा अपना ओपिनियन क्या है?
तो सर इस लास्ट तक नहीं जाते, शुरू से स्टार्ट करते हैं इस चीज़ को। जैसे कि मान लीजिए कि कॉलेज में सभी थोड़ा कम ही पढ़ते हैं या फिर और भी चीज़ों में इन्वॉल्व रहते हैं, तो कंपटीशन के हिसाब से नहीं सोचते हो आप। तो जैसे मैंने जब स्टार्ट की तैयारी, तो ये पहले तो बता दूँ कि गेट एक साल बहुत ज़्यादा मोर देन एनफ है आपके पास। एक साल अगर आप टाइम देते हो गेट का तो पूरा मोर देन एनफ है। ऐसा कुछ नहीं है कि एक साल में ऐसा कुछ छूट जाएगा आपका। तो पहली पहले स्टार्ट जो करना है वो बेसिक से करना है अपना। बेसिक से आप पहली बार बेसिक से पढ़ते हो, दूसरी बार जब रिवाइज करने जाते हो तो शॉर्ट नोट्स बनाओ। पहली बार तो शॉर्ट नोट्स नहीं बनाना चाहिए किसी को भी।
यस यस I agree,
पहली बार आप पूरा अच्छे पहले क्लियर एक बार पूरी चीज़ों को पढ़ो जो भी आपको पढ़ाया जाता है, जहाँ से भी आप कुछ मटेरियल मिलता है, आप खुद सेल्फ स्टडी करना चाहते हो, जैसे भी करना चाहते हो, तो एक बार जो मीडियम कुछ भी हो, तो पहली बार तो आप पढ़ो पूरी चीज़ों को।
जो मीडियम कुछ भी हो, हाँ।
एक बार जब आप पढ़ लेते हो तो समझ में, मतलब आपने विट देख लिया पूरा क्या क्या चीज़ें हैं, तो पहली बार पढ़ो। जब आप रिवीजन करने जाते हो तो शॉर्ट नोट्स का, तो ये जैसे कि मान लीजिए कि आप स्टार्ट करते हो प्रिपरेशन, तो तीन चार महीना में बहुत सारे सब्जेक्ट आप क्लियर कर दोगे, बहुत सारे सब्जेक्ट जो आप पढ़ लोगे अच्छे से पढ़ लोगे तीन चार मंथ में। तो तो चार महीने के बाद शॉर्ट नोट्स बनाने स्टार्ट करो। तो फेजेज हैं, अगर फेजेज में बांटना चाहूँ तो बहुत आराम से बांट सकते हैं।
यस,
अगर ऐसे सोचूँगा कि ये भी है ये भी है तो बहुत गड़बड़ गड़बड़ हो जाएँगी चीज़ें। मैं बे, बे, अगर फेज में बांटूँ तो पहले स्टार्ट करिए अपनी प्रिपरेशन, जैसे भी तीन चार महीने तक पढ़ते रहिए सारे सारे सब्जेक्ट्स को। जब रिवीजन करने की बारी आए, अब क्या है कि जब मैं मान लीजिए कि दो महीने बीतते हैं मेरी तैयारी को, तो मान लीजिए कि मैंने चार सब्जेक्ट पढ़ लिए, मैंने चार सब्जेक्ट पढ़ लिए, अब कुछ नए सब्जेक्ट चल रहे हैं मेरे, पुराने पढ़ लिए मैंने, तो मान लीजिए कि मेरी छः घंटे की क्लास चलती है, तो मैं ऐसे बांट लूँगा कि अगर मैं क्लास के बाद छः सात घंटे भी दे पाता हूँ अपनी तैयारी को तो सफिशियंट है किसी भी एग्जाम के लिए कि तीन घंटे में मैंने अपनी क्लास की चीज़ें पढ़ ली, बाकी तीन घंटे में क्या करूँगा कि जो भी चीज़ें जैसे अब जो पहले पुरानी थी उसको हाँ ऐसे रिवाइज कर लिया, ऐसे चलता रहेगा पूरा साइकिल है।
उनको पहले रिवाइज कर लिया, हाँ।
तो एक दो घंटे ही अगर आप रिवाइज करते हो तो बहुत ज़्यादा, मतलब ऐसा नहीं कि क्योंकि
और क्या है, हर बार ना जब पहली बार पढ़ते हो तो हमेशा टाइम लगेगा, कंसेप्ट आप बिल्ड कर रहे हो, अब उन कंसेप्ट को सिर्फ आपको ऐसे गो थ्रू करना है कि हाँ ये है, माइंड में, माइंड से बात जाना नहीं चाहिए, तो फिर वो स्पीड मेंटेन रहती है।
बिल्कुल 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 जाना नहीं चाहिए, मेंटेन रहती है। तो बांट लेना है बस कि स्लॉट्स में बांट लेना है कि अगर आप दो घंटे तीन घंटे भी रिवीजन देते हो स्टार्टिंग के समय, जब नया सब्जेक्ट सीख रहे हो आप, तो दो घंटे रिवीजन दो, चार घंटे नए सब्जेक्ट पढ़ रहे हो। जिस दिन छुट्टी होती है आप आठ दस घंटे पढ़ सकते हो, ऐसा नहीं है। पाँच छः घंटे कुछ नया पढ़ लिया, तीन चार घंटे रिवीजन कर लिया। तो रिवीजन मैं बता दूँ कि थ्रू आउट पूरा आपको रखना ही है। जब से स्टार्ट हुआ तो वो एक स्लॉट बांटो कि आप नई चीज़ों को पढ़ रहे हो,
और पुरानी चीज़ों को रिवाइज भी करते जा रहे हो,
जब आप फ्रेश होते हो, जैसे कि दिन में जब फ्रेश होते हो तो नई चीज़ों को पढ़ो, जब थोड़ा थक गए जो चीज़ें पढ़ी हैं उसको आप पढ़ सकते, हाँ उसको देखते रहो।
उसके एक बार देख लो,
तो रिवीजन थ्रू आउट करना है। अब और फिर उसके बाद जैसे कि आप पहली बार रिवीजन जब स्टार्ट करते हो तो थोड़ा लिखने की भी होनी चाहिए चीज़, जैसे फार्मूला की इंपॉर्टेंट फार्मूला है तो ये मैं थोड़ा लिख रहा हूँ, और वो शॉर्ट नोट्स वाला आप खुद भी प्रिपेयर कर सकते हो, या फिर अब तो बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल भी है मार्केट में कि लड़कों की मेहनत जैसे टॉप रैंकर्स हैं जो उनका शॉर्ट नोट्स दे लो, तो ये भी है कि क्योंकि वो हेल्प करता है, वो अवेलेबल है तो ले सकते हो, क्या इसमें कोई बुराई तो है नहीं।
उन्हीं के शॉर्ट नोट्स ले लो।
तो <clears throat> वो चीज़ आपकी रहने, अब क्या है कि अपना शॉर्ट नोट्स बनाते जाओ आप, थ्रू आउट चलते चलते रहे, रिवीजन चलता रहा, क्लास चलती रही। टेस्ट सीरीज अब पाँच छः महीने बीते, मैं प्रीवियस ईयर स्टार्ट कर दूंगा। जब भी मेरे लगे कि मेरा सब्जेक्ट अच्छा खासा हो चुका है, मैंने मैक्सिमम चीज़ कवर कर रखी है, रिवीजन चल रहे हैं मेरे, और रिवीजन तो एक दो घंटे भी कर रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, आप स्टार्टिंग से ही रिवीजन करते रहना है आपको, रिवीजन तो लास्ट मोमेंट तक चलेगा, रिवीजन ही है।
हम्म।
तो उसके बाद प्रीवियस ईयर मान लीजिए पाँच छः महीने बात करते हो, तो दो महीने मान लो प्रीवियस ईयर करते हो आप, लास्ट के एग्जाम के एक दो महीने पहले आप टेस्ट सीरीज स्टार्ट करते हो, तब तक आपका नोट्स भी तैयार हो जाता है, प्रीवियस ईयर भी खत्म कर लोगे आप, और क्लासेस तो हो गई हैं खत्म।
हम्म।
तो आप लास्ट के समय में क्या करना, जो मेरे शॉर्ट नोट्स हैं और जो मेरे टेस्ट सीरीज है बस। अगर दिन में, हाँ दिन में अगर आप छः सात घंटे भी देते हो तो एक टेस्ट दे दिया, एक दो घंटे एनालाइज किया उसको, क्या गलतियाँ हुई देखा, तीन चार घंटे रिवीजन कर सकते हो।
बस उसको देखते रहो। हम्म।
लास्ट के मोमेंट में तो थोड़ा ज़्यादा ही पढ़ते हैं लड़के, ऐसा नहीं है कि दस घंटे पढ़ लेते हैं लास्ट के समय, तो मतलब तीन चार घंटे रिवीजन दे रहा हूँ, बाकी पाँच छः घंटे अपने टेस्ट को एनालाइज कर रहा हूँ, उतना काफ़ी है।
हम्म। दस घंटे तो पढ़ ही लेते।
और गेट में सर ये देख, जैसे कि एग्जाम में अगर देखोगे आप सर, तो जो फॉर्मूले आते हैं, जो कॉन्सेप्ट आते हैं वो लिमिटेड हैं, मतलब कुछ ही बहुत अलग क्वेश्चन पूछा जाएगा जो अब तक पूछा गया है।
हम्म।
तो मुझे लगा, मैं बोल दूंगा सभी लड़कों को यही बोलता हूँ कि 90% मार्क्स आप रिलेट कर सकते हो प्रीवियस ईयर के वेट्स को देख के, टेन परसेंट की चिंता मत करो, सौ में नब्बे लेके आओ आप, वो कौन सा खराब स्कोर है।
हम्म। हम्म। नहीं, और क्या, और क्या कुछ अब आईआईटी वाले क्या होता है, कुछ वैरायटी पे जाते हैं, वो वो थोड़ा घुमाने की कोशिश करते हैं चीज।
हाँ दस परसेंट सर हमेशा होगा। बिल्कुल बिल्कुल।
अब देखो एक एक सब्जेक्ट है उसके एक एक चैप्टर है उसके चार कंसेप्ट है, एक सब्जेक्ट है उसके पचास साठ कंसेप्ट है, वही वही चीजें आती रहती है, बस उनके पूछने का तरीका तो चेंज होगा।
बिल्कुल बिल्कुल सर, तरीका अलग है, बस बस बस।
अब ऐसा तो होगा नहीं कि तीन साल पहले जो क्वेश्चन था उसका डेटा चेंज करके एक नया क्वेश्चन बना दिया, वैसा तो आईआईटी वाले करेंगे नहीं। वो लोग ट्राई करेंगे कि कुछ आपसे जानना चाहे, आपका आपका एक जो नॉलेज है उसको चेक करना चाहे, तो उसके लिए आपको रेडी रहना चाहिए।
बिल्कुल सर, जानना चाहेंगे। हम्म हम्म, टेस्ट करेंगे बिल्कुल सर। हम्म हम्म।
तो मेरे को लगता है कि जैसे कई लोग क्या करते हैं, कई लोग का एक नेगेटिव पॉइंट भी देखा, कई लोग अपना सब्जेक्ट रेडी करते जाते हैं, पहला दूसरा तीसरा चौथा, पिछले छह महीने से सिर्फ सब्जेक्ट रेडी चल रहे हैं।
हम्म।
उनसे पूछा जाए कि जो छह महीने पहले पढ़े थे उसको रिवाइज किया कि इन छह महीने में नहीं किए। अब कोई व्यक्ति अगर छह महीने में अगर एक बार भी रिवाइज नहीं किया पहले सब्जेक्ट का, तो अब सातवें महीने में तो जीरो ही हो चुका होगा।
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
अब उसको ना डर लगना चालू होता है, क्योंकि वो सर अब तुमको याद नहीं आ रहा, तो याद कैसे आएगा भाई, आप स्टूडेंट ही तो हो, तो याद कैसे आएगा।
बिल्कुल होगा सर। हम्म हम्म, कैसे आएगा।
एक टीचर इतना रेगुलर पढ़ाता है तो उसके माइंड सेटअप में रहता है। एक टीचर को अगर एक साल के लिए मैं बोल दूं कि ब्रेक ले लेना, तो उसको एक साल बाद क्लिक नहीं करेगा, तो एक स्टूडेंट को कैसे क्लिक करेगा।
बिल्कुल सर, बिल्कुल बिल्कुल। तो revision sir throughout continuous process है। रिवीजन तो मैं बोलूँगा तब तक करना जब आप रैंक, तब तक आप रैंक नहीं लेके आते हो।
बिल्कुल।
रिवीजन सर बहुत, भले आप एक घंटे करते हो, दो घंटे करते हो, अब वो आपके ऊपर है, एग्जाम आता है तो ज़्यादा करते हो आप रिवीजन, लेकिन एक घंटे दो घंटे ठीक है, एक आध दिन हो सकता है कि पूरा दिन मजा आ रहा है सब्जेक्ट पढ़ने में, नया सब्जेक्ट है तो अच्छा लग रहा है तो ठीक है उस दिन पढ़ लिया। जब भी बोर होते हैं आप तो रिवीजन सबसे बेस्ट है। मुझे मैं, मैं तो ये करता था कि जब भी मेरे लगता है कि अब नया पढ़ने का मेरा मन नहीं है तो कुछ भी कुछ भी हो सकता है, ये नहीं कि मेरा यही सब्जेक्ट, मेरे को बस पढ़ते रहना।
हम्म।
ये चीज़ मेरे दिमाग में थी कि मेरा, मैंने बात जो रखा है टाइम टेबल को अपने, कि मेरे को पढ़ते रहना है, भले कम पढ़ूँ ज़्यादा पढ़ूँ नहीं है, लेकिन मेरे को जो भी सब्जेक्ट्स आ रहे हैं, छोटा है बड़ा है, अगर मैं खाली टाइम में हूँ तो मेरे को पढ़ना चाहिए, मेरा ये था दिमाग में।
हम्म।
और ये चीज़ हेल्प भी करती है रिवीजन, क्योंकि रिवीजन ही है सबसे इंपॉर्टेंट, तो रिवीजन है, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट रिवीजन से आपके गलतियाँ भी पकड़ोगे, गलतियाँ सुधारोगे भी।
रिवीजन ही सबसे इम्पोर्टेंट
बाकी अपना अप्रोच के लिए टेस्ट सीरीज है ही, अप्रोच के लिए क्या अप्रोच रखो।
हाँ। तो मेरे को लगता है कि ओवरऑल ना आपको अपने सब्जेक्ट को अच्छे से रेडी रखना चाहिए। उसके बाद जो अमित बोल रहा है तो वो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बोल रहा है कि आप दूसरा सब्जेक्ट पढ़ रहे हो तो पहले सब्जेक्ट को देखते रहो, ऐसा नहीं कि उसको एकदम ही छोड़ दो, तीसरा पढ़ रहे हो तो पहले दूसरे को देखते रहो। रिवीजन कंटिन्यूस प्रोसेस है। रिवीजन ऐसा नहीं है कि आठ महीने के बाद आप बोलोगे सर रगड़ के रिवीजन करूँगा, नहीं, ऐसा नहीं होता है। आप उसको कंटिन्यूसली रखो तो फिर कभी प्रेशर ही नहीं रहेगा।
बिल्कुल।
अगर आपके सात सब्जेक्ट खत्म हुए तो यकीन मानो कि सातों सब्जेक्ट के रिवीजन में आप होंगे। अगर तीन सब्जेक्ट बचे भी पढ़ने के तो भी डर नहीं, क्योंकि सातों सब्जेक्ट रेडी है।
बिल्कुल।
अगर आप रिविजन नहीं करोगे तो हमेशा डर बना रहेगा। सेकेंड एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि टेस्ट सीरीज के लिए प्रॉपर आप अपनी अपनी कॉपी बना के रखे रहो, पॉइंट्स नोट करते रहो। अगर आप सेम टाइप की मिस्टेक अगर आप करते जा रहे हो फिर ठीक नहीं कर रहे हो तो फिर टेस्ट सीरीज का फायदा नहीं हुआ।
हम्म।
अगर टेस्ट सीरीज आप सोच रहे हो कि क्वेश्चन वो आ जाएगा एग्जाम में तो वैसा होता नहीं है। टेस्ट सीरीज का एडवांटेज है कि आप अपनी एक्यूरेसी बढ़ाओ, टेस्ट सीरीज से आप अपनी स्पीड बढ़ाओ, आप अपनी अप्रोच बढ़ाओ, अपने बारे में जानो, अपने खुद के बारे में पता चल जाता है कि एक्चुअली मेरे को कितना आता है करके।
अप्रोच। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत कितना आता है, बिल्कुल सर।
और मैं एक नए क्वेश्चन का, एक मॉस का एक क्वेश्चन है नया, अब उस नए क्वेश्चन को मैं टेस्ट सीरीज में कैसे अटेम्प्ट किया ये बड़ा इंपॉर्टेंट है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल सर।
तो स्लोली मेरे को लगता है ना कि एक स्टूडेंट को अपने बारे में अगर उसको पूरा पता होना चाहिए कि मैं टेक्निकली कितना अच्छा हूँ, तो टेस्ट सीरीज एक गुड आइडिया देती है आपको आपके बारे में।
हम्म हम्म।
और कभी-कभी वो आपको बताती है कि आप टेस्ट सीरीज में स्कोर जब करते हो तो आपको लगता है कि यस मैं बहुत बेटर कर सकता हूँ क्योंकि मैं अच्छा सोचता हूँ। तो आपको अपने बारे में गुड आइडिया मिलता है टेस्ट सीरीज को देने से। कई बार ऐसा होता है ना कि हम प्रिपरेशन कर रहे हैं, अब टेस्ट नहीं दी तो हमको अपने बारे में पता ही नहीं, हमको कंसेप्ट पता है लेकिन हमको नहीं पता कि मैं सब्जेक्ट में स्ट्रांग हूँ कि नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
और इवन मैं तो ये भी मानता हूँ कि किसी का फॉर्मूला पता है, किसी टॉपिक को आप पढ़ लिए पूरी चीज पता है, लेकिन आपको गुड एप्लीकेशन नहीं पता, तो आपको एक नया क्वेश्चन क्लिक नहीं करता है। तो मेरे को लगता है इतनी प्रैक्टिस होना चाहिए कि एक नया क्वेश्चन क्लिक करे।
बिल्कुल।
तो
और मतलब कि इससे और रिलेटेड क्या पूछा जा सकता है, और पूछेंगे अगर पूछने जाए तो क्या और पूछा जा सकता है, ये होना चाहिए।
हाँ, इससे रिलेटेड और क्या पूछा जा सकता है? यस बिल्कुल। तो मेरे को लगता है कि देखो आप पीवाईक्यू जो है, पीवाईक्यू को आप अच्छे से बताओ। Gate ACADEMY की पीवाईक्यू आप ले सकते हो, इस बार अभी तो नया लॉन्च होने वाला भी है, तो आप पीवाईक्यू को बड़े अच्छे से बनाओ, पीवाईक्यू को अच्छे से अच्छे से पॉइंट्स नोट करो, उसको एनालिसिस करो, टेस्ट सीरीज को एनालिसिस करो। और Gate ACADEMY का कोर्स, जैसे अमित Gate ACADEMY का पेन ड्राइव का कोर्स परचेज किया हो, तो आपको अगर रिकॉर्डेड कोर्स अगर पढ़ना है घर बैठ के आपको आराम से पाँच छः महीने में अपना खत्म करना तो आप कर सकते हो। और अगर आपको सेल्फ स्टडी करना है तो यूट्यूब में इतना कंटेंट है, आपको सिर्फ प्लान करना होगा कि अच्छे तरीके से अपने आप को मोटिवेट करना होगा और एक, एक एकदम डिसिप्लिन वे में स्टडी करना होगा, तो बिल्कुल आप कर सकते हो। तो आ, आ, अमित से बात करके मेरे को बड़ा अच्छा लगा और आपको सब मोटिवेशन लेना चाहिए आपको कि एक ऐसे विलेज से आके इतनी अपनी जर्नी को यहाँ तक ले जाके एक मिडिल क्लास फैमिली से होते हुए आके इतने अच्छे अपनी जर्नी को कैरी कर रहे हैं, तो हमको भी लगना चाहिए कि हम ज़िंदगी में हम अच्छा कर सके। और ये जो मेन मोटिवेशन है कि 97.01 GATE के एग्जाम में ये, ये लगभग इम्पॉसिबल मार्क्स होते हैं, तो ये सबसे आप मोटिवेशन ले सकते हो कि कैसे एक्यूरेसी रहना चाहिए, कितने अच्छे से टॉपिक को रेडी रखना चाहिए। और अगर आपको हाई स्कोर करना है तो आपको किसी भी सब्जेक्ट को इग्नोर नहीं करना है, चाहे वो छोटा सा सर्वेइंग का सब्जेक्ट हो, चाहे वो इरिगेशन का सब्जेक्ट हो, चाहे वो इंजीनियरिंग मैकेनिक्स का सब्जेक्ट हो, कोई भी सब्जेक्ट को आपको इग्नोर नहीं करना चाहिए।
तो अमित, एक लास्ट में तुम्हारा बस मैसेज पूरे स्टूडेंट कम्युनिटी के लिए, अगर स्टूडेंट को अपना अगर बहुत अच्छा अगर रैंक लाना है तो उसको एक गुड माइंड सेटअप कैसे रखना चाहिए?
ओके, तो पहली बात तो कि जिस एग्ज़ाम के लिए भी आप जा रहे हो तो आपको बहुत क्लियर होना चाहिए कि मैं इस एग्ज़ाम के लिए जा रहा हूँ और पूरा पूरा देना। ज़रूरी नहीं है कि आप दस एग्ज़ाम दें, क्योंकि एक एग्ज़ाम को टारगेट, एक दो एग्ज़ाम को भी आप टारगेट करके अच्छा परफॉर्म कर सकते हो, क्योंकि सबका एरिया अलग अलग होता है कि क्या पूछा जाता है। और ये भी नहीं है कि कोई सिलेबस चेंज होने वाला, बस क्वेश्चन टाइप ऑफ क्वेश्चन चेंज होते हैं कि तो मुझे लगता है कि पहले तो आप डिसाइड कर लेंगे किस एग्जाम के लिए जाना है, मेरे को कितने अच्छे से जाना है, क्योंकि अब जो कंपटीशन है लेवल का थोड़ा अब चेंज हो गया। पहले था कि सब लड़के एक कर लेते थे सारी चीज़ें, हो सकता है कि मैं कोई और एग्जाम तो ना निकाल पाऊँ, बिल्कुल पॉसिबिलिटी, कोई स्टेट का एग्जाम तो हो सकता है कि ना हो, क्योंकि उनका एरिया अलग है पूछने का।
हम्म।
तो अपनी चीज़ों को डिसाइड करना है कि मेरे को जैसे गेट के लिए जो भी लड़के जाते हैं तो पहले तो डिसाइड करनी है कि गेट की चीज़ें हैं। दूसरी चीज़ की कोई शॉर्टकट नहीं है, मतलब कि एक साल पूरा अगर आपने अच्छे से दिया है तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि अच्छी रैंक गेट गेट जैसे एग्जाम में आप अच्छी रैंक ला सकता हूँ। अगर एक साल पूरा मैंने गेट को फोकस किया है तो मैं मतलब गेट में अच्छी रैंक पूरी पूरी ला सकता हूँ। तो कोई शॉर्टकट नहीं है कहीं से, ये भी नहीं कि तू खाली क्रैश कोर्स कर लूँ कि तुरंत रिवीजन हो जाएगा। एक बार आप बेसिक से जाइए, उसके बाद आप क्रैश कोर्स भी करिए, कोई दिक्कत नहीं है, फिर कोई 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 लेकिन एक बार पहले बेसिक से जाइए, एक बार बेसिक से जाइए।
कोई फिर कोई भी तरीका अप्लाई कीजिए,
बाकी जो चीज़ें अभी डिस्कस की हमने कि ये प्रोसेस होना चाहिए। बाकी मोटिवेशन के लिए मतलब वही है कि आप एक बार करना क्यों चाहते हो, एक चीज़ आपको फैक्टर रखना पड़ेगा कि मुझे क्यों करना है। जैसे मेरे को सिविल में ही करियर बनाना था, मेरे को और कहीं नहीं जाना, वो मेरा क्लियर है। तो ऐसी चीज़ें आप, आप अपने अंदर कुछ भी हो सकता है, ये मोटिवेशन कुछ भी हो सकता है, आपका फैक्टर कुछ भी हो सकता है, लेकिन बहुत क्लियर रहना चाहिए और घबराना नहीं है।
मोटिवेशन का आपका फैक्टर कुछ भी हो सकता है, वो चलेगा,
अगर आप टाइम देते हो किसी चीज़ को तो वो होने वाला ही है, आज नहीं होगा कल होगा, थोड़ा डिले हो सकता है, लेकिन अगर आप मेहनत करते हो तो ऐसा कभी नहीं होगा, क्योंकि पढ़ाई मुझे लगता है कि ऐसी चीज़ है कि कभी निगेटिव नहीं जाएगा कभी भी।
बस
और जब ये हमेशा काउंट हो रहा है, ऐड होती जा रही हैं चीज़ें, हमें ऐड होती जा रही, ऐड ऐड अप होगा, इनडायरेक्टली नहीं पता चलेगा, वो कहीं ना तो कहीं ऐड अप हो रहा है सर।
वो हमेशा आपके लाइफ में एडअप होगा, इनडायरेक्टली वे में कई बार पता भी नहीं चलता है।
तो घबराना नहीं है चीज़ों से और बिलीव रखना है अपने, क्योंकि जिसे बोला कि प्रीवियस ईयर एनालिसिस तो वो आप लोग भी करते हैं सर, आप लोग भी करते हैं, उसी हिसाब से टेस्ट सीरीज बनाते हैं, तो वो चीज़ों पे भरोसा रखना है कि जो पढ़ाया जा रहा है वो सही है।
बिल्कुल।
अपने गाइड और थोड़ा गाइड, थोड़ा सुनना ही चीज़ों को, मतलब ठीक अपनी चीज़ें भी रखनी होती हैं, वो दस परसेंट है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो तो आपको लाइफ में फॉलो करना होता है चीज़ों को, तो वो बिल्कुल
बिल्कुल, आप मेंटर को अगर फॉलो कर रहे हो तो जो जो टीचर आपको बता रहा है उसको प्रॉपर तरीके से फॉलो करो।
बिल्कुल। तो बिलीव रखना है, फॉलो करनी चीज़ें, और एक साल सफिशिएंट टाइम है जो आप अगर पूरा देते हो, सिक्स आवर्स अगर मुझे लगता है कि कोचिंग के साथ, और जिस दिन छुट्टी हो एट टू टेन आवर्स दे सकते हो आप, उतना अगर एक साल कर लेते हो आप तो गेट जैसे में आप कोई भी रैंक ला सकते हो, कोई भी रैंक। हो सकता है कि ये सब टॉप टेन में ना आए, लेकिन टॉप ट्वेंटी में, टॉप थर्टी में रैंक अचीवेबल बिल्कुल है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल,
टॉप टेन लक हो जाता है थोड़ी चीज़ें कि कैसा दिन है क्या है, बिल्कुल।
ठीक है, तो मैं भी एग्री करता हूँ।
तो और ठीक है, जो दस को मिलता है वही बीस को भी मिलता है, ऐसा तो कुछ है नहीं, वो ऐसा तो कुछ है नहीं कि जो दस वाले को सीट मिलती है वही टू टू फिर वही मिलता है, मिल जाता है, तो वही तो उसमें नहीं घबराना और बिलीव रखना है कि कुछ भी कर सकते हैं, मैं भी वही कर रहा हूँ, आगे भी जाऊँगा, जो भी करना होगा, तो घबराना नहीं है बस।
उतना ही है, उतना ही है, उतना ही है। जो ए I R वन को मिलेगा वो ए I R fifty को भी मिल जाता है। यस यस यस, ठीक है, तो चलो आज का सेशन फिर हम लोग एंड करते हैं। आई होप आप बहुत एंजॉय किए होंगे। आप कमेंट्स में बताइएगा कि आप सेशन को कितना एंजॉय किए, आपके कमेंट्स का वेट रहेगा, हम कमेंट्स का रिप्लाई करेंगे। और ऐसे ही आप अपनी स्टडी करते रहिएगा और अपने आप को लाइफ में बहुत बेटर बनाते रहिएगा, जैसे अमित बनाया। तो मेरे पूरे GATE ACADEMY के साइड से, मेरे साइड से आपको ऑल द बेस्ट है कि आप ज़िंदगी में बड़ा अच्छा करो और स्टूडेंट कम्युनिटी आप भी बड़ा अच्छा करते रहो, अपनी स्टडी करते रहो। ठीक है, okay, thank you, thank you.
Thank you sir, thank you sir.